हेलो फ्रेंट स्वागत है आपका हमारे चैनल सिंपल होम गार्डिनिंग पर दोस्तों आज का मेरा वीडियो गार्डिनिंग टॉपिक पर नहीं है आपको मालूम है कि आज हमारा देश भारत और पूरी दुनिया कोविड-19 जैसी खतरनाग डिजीच से जंग लड़ रही है ऐ लोगडाउन कर दिया गया है लोगों को बाहर नहीं निकलने दिया जा रहा है क्योंकि लोग अगर बाहर निकलेंगे तो सेफ नहीं रहेंगे यह जो कोविड-19 जो कोरोना वायरस से फैलने वाले बीमारी है यह और ज्यादा फैलने लगेगे इसलिए हमें बिल्कुल ही बाहर नहीं निकलना चाहिए अगर आप खुद को और अपने देश को इस कोविड-19 जैसी खतरनाक बीमारी से बचाना चाहते हैं जिसका अभी तक कोई इलाज नहीं है तो आप अपने घर में ही रहें अपने घर से बाहर ना निकले साफाई का ख्याल जरूर रखें आप अ आप मार्केट जा रहे हो तो आप मास्क का इस्तमाल जरूर करें अपने हाथ में गलॉप्स का इस्तमाल जरूर करें क्योंकि सफाई और भीड से दूर रहना ही इस बीमारी की बेहतर इलाज है अने था आपको इंफेक्शन हो सकता है तो फ्रेंट्स ऐसी स्थिती में मार्के सेनेटाइजर कैसे बना सकते हैं तो हमारे इस वीडियो को लाश्ट तक जरूर देखिएगा और इसे मैं उल्टा रख देता हूं ताकि जो इसके एलो पाट हैं जो ख्राब पाट हैं वो बाहर निकल जाएं आप मार्केट वाला एलो बेरा जेल का भी इस्तमाल कर सकते हैं दोस्तों इसे उल्टा रखने से इसको जो एलो पाट होते हैं वो बाहर निकल जाते हैं सेनिटाइजर बनाने के लिए अब मैं जो दूसरा चीज लेने वाला हूँ ये गिलोए है जिसे टेनिस पोरा भी कहा जाता है कुछ लोग इसे गुरूची भी कहते हैं तो ये भी एक बहुत ही बहतरीन हर्बल प्लांट होता है इसलिए इसका भी मैं यूच करने वाला हूँ एलोबेरा पल्प को आप किसी इस्पून की सहता से आसानी से निकाल सकते हैं या आप नाइफ का भी यूच करके एलोबेरा पल्प को निकाल सकते हैं तो चलिए इसे निकाल कर आपको दिखाते हैं एलो बेरा पल्प को बाहर निकालने के बाद आप अपनी हाथों से इसे अच्छी तरह से मैस कर लें आप ग्राइंडर में भी इसे ग्राइंड कर सकते हैं तो चलिए इसे हम अपने हाथों से अच्छी तरह से मैस कर लेते हैं दोस्तों तीसरी मैं जो चीज यूज करने वाला हूँ ये कैंपर है जिसे कपूर भी कहा जाता है ये काफी अच्छे ऐंटि-bacterial and anti-fungal प्रोपर्टी को होते हैं जो हमें infection से safe करते हैं हमें infection से बचाते हैं अब मैं आपको चौथा चीज जो दिखाने वाला हूँ ये एलम है जिसे फिट कीरी भी कहा जाता है इसमें भी काफी अच्छी एंटी बेक्टेरियल और एंटी सेप्टिक प्रोपर्टी होती है इन दोनों का यूज मैं करने वाला हूँ दोस्तों अपने गाडेन के चीजों से ही 100% हर्बल और 100% सेफ सेनिटाइजर बनाने के लिए बहुत ही कम खर्च में सबसे पहले हमें जरुरत पड़ेगी एक बाउल की तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैंने एक बाउल ले लिया है अब इसमें लगभग हम एक लिटर के कर चलिए हम इसमें पानी एड़ कर लेते हैं उसके बाद सबसे पहला चीज हमें डालना है इसमें नीम लीफ दोस्तों नीम लीफ में काफी अच्छी एंटी बैक्टेरी प्रोपर्टी होती है जो हमें कई तरह की बिमारियों और कई तरह की कीड़े मकोणों से बचाती है अच्छी प्रोपाटी के यह होते हैं इसलिए हम इसमें लगभग थोड़ी सी तूलसी एड़ कर लेते हैं जो मैंने मंजरी सहीत यूज किया है अब इसमें हम तीसरी चीज यूज करने वाले हैं यह गिलोए की बेल है जिसे गूरुच भी कहा जाता है मैं यह लगभग अच्छे टुकड़े में कर लिया हूं तो मैं इसे इसमें भी एड़ कर देता हूं अब चौथी चीज इसमें हम डालने वाले हैं एलोबेरा की पल्प दोस्तों एलोबेरा जेल का भी स्तमाल आप कर सकते हैं इससे आपके जो हैंट रहेंगो स्मूथ और काफी सॉफ्ट रह मार्केट में आपको ऐजसी मिल जाएगा दोस्तों अबलने वाले हैं फीड की यानिली एल म्हां दोस्तों यह भी आपको मार्केट में आसादी से मिल जाएगा लगबग एक चमच के करीब फीड की और कपूर हम डालेंगे दोस्तों अब आठीमी चीज इसमें हम डालने वाले हैं संत्रे का छिलका दोस्तों संत्रे के छिलके से हमारे जो सनेटाइजर बनेंगे वो खाफी अच्छी उसमें से खुसबू आएगी आप लेमन ग्रास का भी उज़ कर सकते हैं तो चलिए इस संत्रे के छिलकों को हम छोट आधे घंटे के लिए लो फ्लेम पर पकाएंगे दोस्तों हमने जो भी इंग्रिडियंट्स इसमें एड़ किये हैं चाहे वो नीम लीफ हो तुलसी एलो बेराग पल्प कपूर फिटकीरी लेमन या संत्रे कचिलका या गिलोवे जो भी हमने इसमें एड़ किये हैं जो भी मेटेरियल्स को अच्छी तरह से लो फ्लेम पर पका लिया है आप देख सकते हैं कि सारे इंग्रिडियंट्स के गुन हमारे इस वोटर में आ गए हैं इस पानी में आ गए हैं तो दोस्तों इसे हम अपने गैस को बंद कर देंगे उसके बाद इसे ठंडा होने देंगे ठंड तो इस तरह से मैंने अपने गार्डेन के चीजों से बहुत ही कम खर्च में 100% हर्बल और 100% सेफ सेनिटाइजर को बना कर बिल्कुल ही तयार कर लिया है आप देख सकते हैं अब आप इसे किसी बोटल में भर सकते हैं वो पंप वाला बोटल हो चाहे वो फ्लैप वाले बोटल ह उसमें आप भर सकते हैं जिससे आपको आसानी से अपने हाथों को क्लीन करने में बिल्कुल ही आसानी हो तो फ्रेंड्स इस तरह से मैंने अपने होममेट सेनिटाइजर को जो बिल्कुल ही हर्बल 100% हर्बल है उसे छोटे-छोटे फ्लैप वाले बोटल में भर लिया है आप उसे अपने पास आप हमेशा ही रखें क्योंकि आपको हमेशा ही अपने हाथ को क्लीन करना है तो दोस्तों इस तरह से आप अपने हाथ में इसके चार से छे बुंद लेकर उसे अच्छी तरह से अच्छी तरह से अच्छी तरह से उसे अपने हाथ को क्लीन करते रहें तो फ्रेंट्स आप भी अपने आपको और अपने देश को इस गंभीर बिमारी से सुरक्षित रखने के लिए इस सेनिटाइजर को अपने घर में जरूर बना कर ट्राइ करें जो बिल्कुल ही हर्बल 100% हर्बल है आपके गार्डेन के चीजों से ही बहुत ही कम खर्च में इस सेनिटाइजर को मैंने बना कर आपको दिखाया है तो दोस्तों आप सारे परिवार मिलकर इस सेनिटाइजर से हमेशा ही अपने हाथों को क्लिन करते रहें अगर यह मेरा वीडियो आपको पसंद आया तो मेरे वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें साथ साथ आथ परे चैनल सिंपल होम गार्डेन को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें ऐसे ही इच्फिल वीडियो के लिए थैंक्यू दोस्तों